Dear students, welcome back to my YouTube channel. और आज के इस वीडियो में हम अपने टेक्स्ट बुक के lesson The Song of Songs के English Workshop के क्वेश्चंस को देखेंगे, समझेंगे और उन्हें सॉल्व करेंगे। English Workshop का जो पहला क्वेश्चन है वो है frame your own sentences by using words और फ्रेजेस। यहाँ पे हमको कुछ फ्रेजेस या कुछ वर्ड्स दिए गए हैं और उनको यूज़ करते हुए हमें अपने ओन सेंटेंस, हमारे खुद के सेंटेंस बनाना है। जो फर्स्ट वर्ड है वो है वंडरफुल, और उसके लिए हमने जो सेंटेंस बनाया है वो है doctors are doing a wonderful job during this pandemic, के डॉक्टर इस वबाई सूरत में या इस वबा में बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। सेकंड है सुपर्ब। सुपर के मा-, सुपर्ब के माने भी बहुत अच्छे, बहुत खूब के होते हैं। उसके लिए जो हमने सेंटेंस बनाया है वो है the performance of Indian cricket team was absolutely superb in the match, के इंडियन क्रिकेट टीम का जो परफॉर्मेंस थी, कारकर्दगी थी, वो बहुत ही अच्छी थी मैच में। थर्ड है वेरी वेल, यानी बहुत अच्छे। उसके लिए जो हमने सेंटेंस बनाया है वो है you have done very well in your exam, कि तुमने बहुत अच्छा एग्ज़ाम में कारकर्दगी दिखाई है। चौथा है या फोर्थ है सो ब्यूटीफुल एंड divine, कि बहुत ही खूबसूरत और खुदाई सिफत वाली या खुदाई जैसी। तो हमने उसके लिए जो सेंटेंस बनाया है वो है all creations of God are so beautiful and divine, कि खुदा की जितनी मखलूक़ात है, खुदा की बनाई हुई जितनी भी क्रिएशंस है, सब के सब बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही खुदाई है। सेकंड सेंटेंस है from the story make a list of word related with music, कि हमको इस कहानी से कुछ ऐसे अल्फाज ढूंढ के निकालना है जो म्यूज़िक से रिलेटेड है, म्यूज़िक से उनका ताल्लुक है। तो फर्स्ट वर्ड है स्ट्रेन, सेकंड है म्यूजिशियन, थर्ड है तानपुरा, फोर्थ है वॉइस, फिफ्थ है सिंग, सिक्स्थ है म्यूज़िक, सेवन्थ है नोट और एट्थ है राग दरबारी। थर्ड क्वेश्चन में हमको बताना है who said to whom and when and why, के किसने नीचे दिया हुआ सेंटेंस कहा है और कब और क्यों कहा। अब यहाँ पे हमने फर्स्ट कॉलम में देखते हैं कि वो सेंटेंस है, सेकंड में हु यानी किसने कहा, थर्ड में है हुम यानी किससे कहा, और जो लास्ट कॉलम है इसमें हम देख सकते हैं कि when and why यानी कब कहा और क्यों कहा। तो फर्स्ट सेंटेंस है then I must have him sing in my court, के तब तो मुझे उनको गाने लगाना चाहिए अपने कोर्ट या दरबार में।
तो ये किसने कहा था? ये Akbar ने कहा था। हुम किससे कहा था? Tansen से कहा था। और कब कहा था और क्यों कहा था? When Tansen said to Akbar that there is someone who sings far better than him. जब Tansen ने Akbar से कहा था कि कोई और भी है जो उनसे बेहतर या कई बेहतर गा सकता है। सेकंड है I shall go as a humble lover of music, कि मैं फिर एक म्यूज़िक के खाकसार या अदना से शौकीन के तौर पर जाऊंगा। तो ये Akbar ने Tansen से कहा था। और कब कहा था? When Tansen told Akbar that he can take him to Haridas only if he doesn't come as the emperor of Hindustan. जबकि Tansen ने Akbar से कहा था कि वो उन्हें हरिदास के पास ले जा सकते हैं सिर्फ इस शर्त पर कि वो हिंदुस्तान के बादशाह के तौर पर नहीं आएंगे। थर्ड सेंटेंस है what has happened to you, तुम्हें हो क्या गया है या तुम्हें क्या हो गया है। तो ये sant Haridas ने Tansen से कहा था। और कब कहा था? When Tansen sang the wrong note, जब Tansen ने गलत नोट को गाया। और फोर्थ सेंटेंस है how can I expect my music to be so beautiful and divine, कि मैं अपनी म्यूज़िक को इतनी खूबसूरत कैसे उम्मीद कर सकता हूँ कि मेरी म्यूज़िक इतनी खूबसूरत और divine होंगी। तो ये Tansen ने Akbar से कहा था। When Akbar asked Tansen why can't he sing like his teacher sant Haridas, जबकि Akbar ने Tansen से पूछा था कि वो उनके म्यूज़िक के टीचर हरिदास की तरह क्यों नहीं गा सकते। फोर्थ क्वेश्चन है match the sentence with their types, कि आपको सेंटेंस के टाइप से मैच करना है। यानी कॉलम ए जो है तो उसके अंदर हमको सेंटेंस दिए गए हैं और कॉलम बी में टाइप्स दिए गए हैं, यानी किस टाइप का सेंटेंस है। पहले हम टाइप्स को समझ लेते हैं। टाइप्स कहते हैं, टाइप्स में पहले में देखिए ए है एक्सक्लेमेटरी, यानी ऐसा सेंटेंस जिसके अंदर ताज्जुब का इजहार किया जाए। बी है इंटरोगेटिव, यानी ऐसा सेंटेंस जिसमें किसी बात के बारे में सवाल किया जाए, किसी चीज़ के ताल्लुक से सवाल किया जाए। सी है स्टेटमेंट या असर्टिव, यानी ऐसा सेंटेंस जिसमें किसी बात को बताया जाए, किसी स्टेटमेंट को दिया जाए। डी है इम्पेरेटिव। इम्पेरेटिव सेंटेंस कहते हैं कि ऐसा जुमला जिसमें किसी चीज़ को करने का हुक्म दिया जाए, फ़ेल अम्र का इस्तेमाल किया जाए। और ई है नेगेटिव। नेगेटिव मतलब ऐसा सेंटेंस जिसमें किसी चीज़ का इनकार किया जाए। अब हमको कॉलम ए में देखना है कि सेंटेंस किस टाइप का है और उससे हमको उसको जोड़ी लगाना है। तो फर्स्ट सेंटेंस है what has happened to you, तुम्हें क्या हो गया है। तो यहाँ पे एक क्वेश्चन किया जा रहा है, तो इसलिए यह है एक इंटरोगेटिव सेंटेंस, इसलिए हम ए को बी से मैच करेंगे। सेकंड है I am long past the age for singing, मैं गाने की उम्र से बहुत आगे आ चुका हूँ या मेरी गाने की उम्र बहुत पहले ख़त्म हो चुकी है। तो इसमें एक बस बात बताई जा रही है, तो इसलिए जो सेकंड सेंटेंस है वो सी ये स्टेटमेंट या असर्टिव से मैच करता है। थर्ड जो सेंटेंस है वंडरफुल, वंडरफुल में एक बात पर ताज्जुब का इजहार किया जा रहा है, तो इसलिए थर्ड का जो मैच है वो है ए एक्सक्लेमेटरी। और फोर्थ है नो नॉट इवन देन, कि नहीं तब भी नहीं। इसमें एक चीज़ का इनकार किया जा रहा है और इनकार किया जा रहा है, इसलिए हम इसको मैच करेंगे, यानी फोर्थ को मैच करेंगे ई नेगेटिव से। और फिफ्थ है टेक मी टू हिम, मुझे उनके पास ले चलो। इसमें एक हुक्म दिया जा रहा है और इससे पहले मैं बता चुका हूँ कि जो इस जुमले में हुक्म दिया जाता है तो उसे हम इम्पेरेटिव सेंटेंस कहते हैं, इसलिए फिफ्थ का जो मैचिंग टाइप है वो है डी इम्पेरेटिव। फिफ्थ क्वेश्चन है make as many words as you can from the word exasperated, कि आपको एग्जॉस्परेटेड जो वर्ड है उसके लेटर्स को लेना है और उन लेटर्स से जितने ज़्यादा हो सके उतने ज़्यादा वर्ड्स बनाना है। यानी एग्जॉस्परेटेड जो वर्ड है उसके अंदर जितने लेटर्स इस्तेमाल हुए हैं तो उन्हीं लेटर्स को हम लेकर मुख्तलिफ अल्फाजों को बनाना है। यहाँ पे मैंने 15 बनाए हैं, आप इससे ज़्यादा ही बना सकते हैं। पहला जो वर्ड है वो है स्प्रेड, सेकंड है सेपरेट, थर्ड है रेट, फोर्थ है रेट, फिफ्थ है एक्सपर्ट, सिक्स्थ है टेप और सेवन्थ है टैप, एट है एक्स, नाइन्थ है ईस्ट, टेंथ है एक्स्टर, एलेवन है डेट, ट्वेल्व है डाटा, थर्टीन है डियर, फोर्टीन है डेयर और फिफ्टीन है डेजर्ट। सिक्स जो क्वेश्चन है उसमें हमको write T for true, N T for not true and C N S for can not say. यानी हमको कहानी पढ़ना है और नीचे जो दिए गए सेंटेंस है तो उसको बताना है कि कहानी के लिहाज से ये ट्रू है। अगर ट्रू है तो उसके आगे लिखना है टी, अगर वो सही नहीं है तो हमको उसके आगे लिखना है एन टी मतलब नॉट ट्रू, और कैन नॉट से मतलब ये कि हमको कहानी में इस बात का पता नहीं चल रहा है कि ये बात सही है या गलत है, हम उसको कह नहीं सकते, तो हमको उसके आगे लिखना है C N S. First sentence है emperor Akbar greatly admire Tansen music but now he was bored with it. के अकबर Tansen की म्यूजिक को बहुत तारीफ तो करता था लेकिन अब वो उससे बोर हो चुका था। तो ये जो सेंटेंस है ये कहानी के लिहाज से गलत है, इसलिए हमने इसके आगे लिख दिया है एंटी यानी नॉट ट्रू।
सेकंड है Akbar was arrogant and expected all his subjects to obey his command, कि अकबर एक बहुत ही घमंडी शख्स था और वो उसके जितने भी महकूम थे, सब्जेक्ट्स थे, जितने यानी उसके अंडर में लोग आते थे, तो वो उनसे इस बात की उम्मीद करता था कि वो उसके हुक्मों की ताबेदारी करे, उसके हुक्म को माने। तो ये जुमला भी कहानी के लिहाज से सही नहीं है, इसलिए हमने इसके आगे लिख दिया है एंटी यानी नॉट ट्रू। थर्ड है गुरुजी रिकॉग्नाइज द किंग, गुरुजी ने किंग या बादशाह को पहचान लिया था। तो ये जुमला कहानी के लिहाज से ना तो सही है ना ही गलत, और हम कह भी नहीं सकते कि ये जुमला सही है या गलत, इसलिए हम इसके आगे लिख देंगे सी एन एस यानी कि नॉट से, हम कह ही नहीं सकते कि ये बात सही है या गलत है। फोर्थ जो सेंटेंस है, in spite of being a great singer Tansen continued to make deliberate mistake, कि अगरचे Tansen एक बहुत बड़े सिंगर थे लेकिन उसके बावजूद वो लगातार जानबूझकर गलतियां करते चले गए। तो ये बात सही है, इसलिए हमने इसको टी लिखा यानी ट्रू। और फिफ्थ है any effort dedicated to God turns to be the best, कि वो तमाम कोशिशें जो खुदा के लिए खालिस होती है, खुदा के लिए की जाती है, तो वो बेस्ट या सबसे बेहतर हो जाती है। तो ये बात इस कहानी के लिहाज से बिल्कुल सही है, इसलिए हमने इसके आगे लिख लिया है टी यानी ट्रू। अब सेवन क्वेश्चन है डिस्कस एंड राइट ब्रीफली, कि आपको डिस्कस करना है आपस में, इस ताल्लुक से बात करना है, एंड राइट ब्रीफली और मुख्तसर तौर पे लिखना है। अब पहला आपको सामने एक सिचुएशन दी जा रही है, आपको लिखना है इसके ताल्लुक से। पहली सिचुएशन है what would happen if the emperor Akbar would summon sant Haridas. क्या होता अगर, आ, emperor Akbar या शहंशाह अकबर sant Haridas को आने का या हाजिरी का हुक्म देता। अगरचे उन्होंने हुक्म नहीं दिया था, लेकिन अगर हुक्म दे देता तो क्या होता। तो, तो उसका आंसर हमने लिखा है though sant Haridas was living a life of a hermit, के अगरचे sant Haridas एक सन्यासी की ज़िंदगी गुजार रहे थे, लेकिन but he had to come to the emperor Akbar, तो उन्हें फिर भी उसके बावजूद emperor Akbar, शहंशाह अकबर के पास आना पड़ता था। And if he ignore the summon, अगर वो जो अकबर के बुलावे को, हाजिरी के हुक्म को इग्नोर कर देते, the emperor would have sent his soldiers and got him arrested and taken strict action against him. तो अकबर या शहंशाह अकबर उनको पकड़ने के लिए सोल्जर्स को, अपने फौजियों को भेजता और उन्हें, उन्हें गिरफ्तार करवा लेता और उनके खिलाफ सख्त एक्शन लेता।
सेकंड सिचुएशन जो हमको दी गई है, what if you find a blind person singing songs melodiously for begging. क्या होगा अगर आप किसी अंधे शख्स को देखें जो बहुत ही सुरताल के साथ में गाना गा रहा है भीख मांगने के लिए। तो इसका आंसर हमने लिखा है कि if I find a blind person singing melodiously for begging, अगर मैं किसी ऐसे शख्स को पाऊँ जो बहुत ही सुरताल के साथ में गाना गा रहा है भीख, भीख मांगने के लिए, I will help him with money and food, तो मैं इसको खाने और पैसों के ज़रिए मदद करूँगा। I will make a video of him and post it on internet, और मैं इसकी एक वीडियो बनाऊँगा और इंटरनेट पे पोस्ट कर दूँगा, इसको इंटरनेट पे डाल दूँगा। Maybe he will become famous and his life will change for better, हो सकता है कि वो फेमस हो जाए और उसकी ज़िंदगी अच्छी, उसकी ज़िंदगी में अच्छी तब्दीली आ जाए, उसकी ज़िंदगी अच्छाई के लिए बदल जाए। In this era of internet it has already happened to many people, और इस इंटरनेट के दौर में ये कई लोगों के साथ ऑलरेडी हो चुका है, यानी बहुत से लोग सिर्फ इनकी कोई वीडियो वायरल होने की वजह से मशहूर हो गए हैं। एट जो क्वेश्चन है उसको समझने के लिए आप अपने सामने अपने टेक्स्ट बुक को ज़रूर रखें, उसके बगैर ये स-, जो सवाल है या इस सवाल में बताई गई चीज़ आपको समझ में आना मुश्किल होंगी। एट जो क्वेश्चन है वो है study the underline group of words, के जो जिन वर्ड्स को अंडरलाइन किया गया है तो आपको उनको बगौर मुताला उनका करना है। तो फर्स्ट में देखिए हर सेंटेंस के दो ग्रु-, दो टाइप दिए गए हैं, ए और बी। अब हमको दोनों को समझना है। तो फर्स्ट में देखते हैं ए है he wore a shirt made of cotton, उसने कॉटन का बना हुआ शर्ट पहना। और बी है he wore a shirt which was made of cotton, कि उसने कॉ-, एक ऐसा शर्ट पहना जो कि कॉटन से बनाया गया था। सेकंड का ए है are you sure of your innocence, क्या आपको अपनी बेगुनाही का यकीन है। और बी है are you sure that you are innocent, क्या आपको यकीन है कि आप इनोसेंट या मासूम है, बेगुनाह है। थर्ड का ए है this is the exact reason for his failure, यही उसकी नाकामी की वजह है। और थर्ड का बी है this is exactly why he has failed, यही वजह है कि वो फेल हो चुका है। फोर्थ का ए है after finishing his work he went home, काम ख़त्म करने के बाद वो घर चला गया। और फोर्थ का बी है he finished his work and he went home, कि उसने अपना काम ख़त्म किया और वो घर गया। अब आप अपने सामने अपने टेक्स्ट बुक को ज़रूर रखें और जो ऊपर जितने सेंटेंस आए हैं तो उसको अपने सामने रखते हुए इन बात, इस जो अगली बात बताई जा रही है तो उसको समझने की कोशिश कीजिए। You will notice that all underlined group of words in sentence marked A merely refer to a concept or expression. के जो भी सेंटेंस ए आए है तो उसके अंदर आप देख रहे हैं कि कुछ जो ग्रुप ऑफ वर्ड है, अंडरलाइन ग्रुप ऑफ वर्ड्स है, यानी जिन वर्ड्स को अंडरलाइन किया गया है तो वो एक ख्याल या तसव्वुर को पेश करते हैं, बताते हैं। They do not contain a subject or main verb, लेकिन जो अंडरलाइन जो वर्ड है ए सेंटेंस वाले, तो उनके अंदर ना कोई सब्जेक्ट है और ना ही कोई मेन या प्रिंसिपल वर्ब है, यानी वो अपने अंदर जो माने हैं उसको पेश तो कर दे रहे हैं, उनके अंदर जो तसव्वुर या ख्याल को बताया जा रहा है वो पेश तो कर दे रहे हैं, लेकिन उन सेंटेंसेस के अंदर ना कोई सब्जेक्ट है ना कोई मेन या प्रिंसिपल वर्ब है। Such as a group of words or unit of a sentence is called a phrase. तो इस तरह के जो ग्रुप ऑफ वर्ड्स या सेंटेंस की यूनिट आती है, यानी किसी सेंटेंस का जो हिस्सा आता है, तो उनको फ्रेज कहा जाता है। यानी फ्रेज किसे कहा जाता है कि जुमलों का कोई हिस्सा या अल्फाजों का ऐसा मजमुआ जिसमें किसी तसव्वुर को पेश तो किया जाए लेकिन उसमें ना कोई मेन वर्ब आए ना कोई सब्जेक्ट आए। अब यहाँ पे हमको हर सेंटेंस का बी के बारे में बताया जा रहा है कि each of the underline group of word in sentence marked B convey a thought, concept and have a subject and a principal or main verb. कि हर लाइन में या हर सेंटेंस में जो बी ग्रुप ऑफ वर्ड्स था या जो बी सेंटेंस थे, तो उसके अंदर हम देख रहे हैं कि हर बी सेंटेंस के अंदर एक बात तो हमको बताई जा रही है, लेकिन उसके अंदर एक सब्जेक्ट भी है और एक मेन या प्रिंसिपल वर्ब भी है। This unit or part of a sentence is called a clause. तो इस तरह के जो यूनिट या सेंटेंस का हिस्सा होता है तो उसको हम क्लॉज कहते हैं। यानी क्लॉज किसे कहते हैं कि अल्फाजों का ऐसा मजमुआ या किसी सेंटेंस का ऐसा हिस्सा जिसमें एक सब्जेक्ट भी आए और एक मेन या प्रिंसिपल वर्ब भी आए, तो उन्हें हम क्लॉज कहते हैं। तो दोनों में फ़र्क यानी फ्रेज और क्लॉज में फ़र्क ये है कि क्लॉज में एक मेन वर्ब या प्रिंसिपल वर्ब भी आता है और सब्जेक्ट भी आता है, लेकिन फ्रेज में मेन वर्ब या प्रिंसिपल वर्ब और सब्जेक्ट नहीं आता। अब हम समझ चुके हैं कि फ्रेज और क्लॉज क्या होते हैं, दोनों में फ़र्क क्या होता है। तो अब हमको नीचे दिए गए जुमलों में बताना है कि फ्रेज कौन से है और क्लॉज कौन से है। तो फर्स्ट सेंटेंस है the musician laid his tanpura on the carpet.
म्यूजिशियन ने अपना तानपुरा कारपेट पर रखा। तो ऑन द कारपेट इसमें हम देख रहे हैं कि ना कोई मेन वर्ब है ना कोई सब्जेक्ट है, तो ये हो जाएगा फ्रेज। सेकंड है there is someone who sings far better, तो ये हो जाएगा क्लॉज, इसलिए कि इसमें एक इज जो है हम उसको देख रहे हैं कि ये एक मेन वर्ब के तौर पे यहाँ पे आया है। थर्ड है he had been Tansen music teacher and he lived the life of a hermit, के वो Tansen की म्यूजिक के टीचर रह चुके थे और उन्होंने एक सन्यासी की ज़िंदगी गुजारी थी। तो यहाँ पे ही सब्जेक्ट हो गया और लिव्ड एक मेन या प्रिंसिपल वर्ब हो गया, तो इसलिए यह हो गया क्लॉज, क्योंकि इसमें सब्जेक्ट भी आ गया है और मेन वर्ब भी आ गया। फोर्थ है the music spread like the first glimmer of dawn, के म्यूजिक फैल गई सुबह की पहली किरण की तरह। The first glimmer of dawn, इसके अंदर ना कोई सब्जेक्ट है ना मेन वर्ब है, इसलिए ये बन गया फ्रेज। फिफ्थ है his music spring from the depth of his soul, के उनकी म्यूजिक के धारे उनके रूह की गहराई से निकलती है। तो इसमें from the depth of his soul जो अंडरलाइन ग्रुप ऑफ वर्ड्स है तो उसमें ना कोई मेन वर्ब है ना कोई सब्जेक्ट है, तो इसलिए ये हो जाएगा फ्रेज। और सिक्स्थ है as they walk back the emperor suddenly broke the silence, तो इसमें इस सेंटेंस में हम देख रहे हैं कि द emperor हो जाएगा सब्जेक्ट और ब्रोक हो जाएगा मेन वर्ब, इसलिए ये हो जाएगा क्लॉज। जो नाइन्थ क्वेश्चन है तो वो एक क्लास एक्टिविटी है, उसको आपको अपने क्लास में करना है। अब क्या है तो मैं आपको यहाँ पे बत-, उसको बता देता हूँ। Divide the class into two groups, teacher divide the story into two group, यानी आपको अपने क्लास को दो ग्रुप में तकसीम करना है और टीचर एक कहानी लेगा और उसको भी दो हिस्सों में तकसीम करेगा। Each group should be allotted one part to be converted to a play और स्किट फॉर्मेट, और हर ग्रुप को एक कहानी का हिस्सा दिया जाएगा जिसको कि एक ड्रामे में या स्किट में, स्किट के शक्ल में उसको कन्वर्ट किया जाएगा, तब्दील किया जाएगा। कंबाइन द टू पार्ट, अब उन दोनों हिस्सों का आपको जोड़ देना है। Such that the entire story is converted to a play, इस अंदाज में कि पूरी जो कहानी है तो एक ड्रामे की शक्ल में तब्दील कर दी जाए। Also give a suitable title, present the play in your class, और आपको इसको एक सूटेबल यानी मुनासिब उन्वान भी देना है और उसको अपनी क्लास में पेश भी करना है। यानी आपको एक कहानी लेना है, कहानी को दो हिस्सों में तकसीम करना है, क्लास को भी दो हिस्सों में तकसीम करना है और एक ग्रुप को एक कहानी का हिस्सा देना है और उस कहानी को एक ड्रामे या स्किट में तब्दील करना है और उसके बाद में उसकी प्रैक्टिस करने के बाद में आपको कहानी के दोनों हिस्सों को जोड़कर क्लास में पेश करना है।
टेंथ जो क्वेश्चन है वो है search on internet the information about Tansen and any two great artist musician with the help of the following points. कि आपको Tansen और उनके अलावा किसी दो आर्टिस्ट या म्यूजिशियन के बारे में नीचे दिए गए पॉइंट्स के मदद से मालूमात हासिल करनी है। और वो पॉइंट्स क्या है? नेम यानी उनका नाम, प्लेस ऑफ बर्थ उनकी जाए पैदाइश यानी कहाँ पे वो पैदा हुए, म्यूज़िक और आर्ट यानी वो किस म्यूज़िक में उनकी महारत हासिल थी या किस आर्ट से ताल्लुक़ रखते थे, अवार्ड्स एंड ऑनर्स और उनको कौन से अवार्ड या ऑनर दिए गए। तो सबसे पहले हम जो नीचे देख रहे हैं तो वो Tansen के बारे में है। Tansen का जो नाम था वो था रामतनु पांडे, उनका नाम था रामतनु पांडे। प्लेस ऑफ बर्थ वो कहाँ पैदा हुए थे? तो वो पैदा हुए थे ग्वालियर में। म्यूज़िक एंड आर्ट, उनका म्यूज़िक कौन सा था? तो हिंदुस्तानी क्लासिकल म्यूज़िक, हिंदुस्तानी क्लासिकल म्यूज़िक उनके म्यूज़िक की किस्म थी। एंड अवार्ड्स एंड ऑनर्स, उनको अवार्ड या ऑनर क्या मिला? ये बहुत पुराने ज़माने की बात है, उस ज़माने में अवार्ड और ऑनर नहीं दिए नहीं दिए जाते थे, लेकिन he was one of the Navratna of the emperor Akbar, लेकिन वो हिंदुस्तान के शहंशाह Akbar के नवरत्नों में से एक थे। यानी उस वक्त Akbar के दरबार में नवरत्न नाम के नौ ऐसे लोग थे जिनको अपने फ़न में बहुत ज़्यादा महारत हासिल थी, तो ये उनमें से एक थे। Tansen के अलावा दो और म्यूजिशियन का हमने नाम यहाँ पे, दो और लोगों का हमने नाम लिखा है यहाँ पे। फर्स्ट है नेम मोहम्मद रफ़ी। मोहम्मद रफ़ी एक बहुत अजीम सिंगर है, हिंदुस्तान के बहुत ही मशहूर गायकार हैं। प्लेस ऑफ बर्थ वो कहाँ पैदा हुए? तो कोटला सुल्तान सिंह में। म्यूज़िक या आर्ट, उनका म्यूज़िक या आर्ट कौन सा है? तो कव्वाली, गज़ल्स, बॉलीवुड क्लासिकल म्यूज़िक और फिल्मी, यानी ये सब उनके गानों की, उनकी म्यूज़िक की किस्में हैं। कव्वाली, गज़ल, बॉलीवुड क्लासिकल म्यूज़िक और फिल्मी। अवार्ड्स एंड ऑनर्स, उनको कौन से अवार्ड और ऑनर्स मिले? तो ऑनर्स में है पद्मश्री जो उनको 1967 में मिला, और अवार्ड जो सबसे मशहूर है वो है national film award for best male playback singer के उनको नेशनल फिल्म अवार्ड मिला जो बेस्ट मेल प्लेबैक सिंगर के लिए था। दूसरा जो नाम है वो है हेमा मंगेशकर, जिनको हम लता मंगेशकर के नाम से भी जानते हैं। प्लेस ऑफ बर्थ, उनकी जाय पैदाइश क्या है? तो वो है इंदौर, वो इंदौर में पैदा हुए। म्यूज़िक और आर्ट कौन सा है? तो उनका वही है जो मोहम्मद रफ़ी का है, कव्वाली, गज़ल, बॉलीवुड क्लासिकल म्यूज़िक एंड फिल्मी, ये सब गाने उन्होंने गाए हैं। और अवार्ड्स और ऑनर्स क्या है? तो अवार्ड में उनको जो मिला है वो है national film award for best female playback singer.
ये उनको अवार्ड मिला था। और ऑनर्स क्या मिला, तो भारत रत्न उनको ऑनर मिला है। जो एलेवेंथ क्वेश्चन है वो भी एक तरह की एक्टिविटी है, उसमें आपको क्या बताया जा रहा है वो मैं आपको सा-, आपको बता देता हूँ। Collect any five stories of Akbar and Birbal, write और present any one of them in the class. कि आपको Akbar और बीरबल की कोई पांच कहानियों को जमा करना है और उनको, उनमें से किसी एक को अपनी क्लास में प्रेजेंट करना है, पेश करना है। तो ये आपकी क्लास की एक्टिविटी है, आपको ये खुद से करना है। तो मुझे उम्मीद है कि आज के इस वीडियो में जितने भी क्वेश्चंस हमने देखे समझे तो आप लोगों ने उसको समझ लिया होगा और उनको नोट भी कर लिया होगा। अगर आप लोगों का कोई भी क्वेश्चन हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछें। वीडियो पसंद आई तो उसे लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में। अस्सलाम वालेकुम।